चलिए शुरुआत करते हैं आज के न्यूज़पेपर की। हम सबसे पहले चलेंगे द्वीप की तरफ, जियोग्राफी में मैप के अंतर्गत। आज का जो हम आइलैंड देखने वाले हैं वो है होन्शू आइलैंड, जहाँ पर जो कि जापान स्थित है। देखिए, कई सारे द्वीपों को मिलाकर के जापान बना है। उनमें से सबसे बड़ा जो आइलैंड है वो है होन्शू, जहाँ पर इसकी राजधानी स्थित है टोक्यो। ये जो बीच वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं, ये इतना पूरा, ये है होन्शू आइलैंड। इसके ऊपर पर पड़ता है होक्काइडो, ठीक है। होन्शू आइलैंड के आप नीचे की तरफ जाओगे तो सिको, शिकोकू, क्यूशू और ये पड़ता है पैसिफिक ओशियन में। होन्शू द्वीप के यदि आप जाओगे नॉर्थ की तरफ में तो पड़ेगा सी ऑफ जापान। अब हम इसके कुछ फैक्ट देख लेते हैं। होन्शू जो आइलैंड है वो लार्जेस्ट है four main island of Japan में से। Lying between the Pacific Ocean east की तरफ पड़ता है और सी ऑफ जापान पड़ता है वेस्ट की तरफ, ठीक है। ये हम मैप में देख चुके हैं पैसिफिक ओशियन किधर है और सी ऑफ जापान किधर है। बताया जा रहा है कि it form a north east south west arc extending about 800 mile, बारह सौ सत्तासी किलोमीटर। इसके अलावा varies greatly in the width, चौड़ाई में भी ये जो है कम ज़्यादा है, ऐसा इसमें बताया गया है। इसकी कोस्ट लाइन एक्सटेंड होती है छः हज़ार दो सौ छियासठ माइल्स, दस हज़ार चौरासी किलोमीटर। बताया जा रहा है होन्शू का जो एरिया है सत्तासी हज़ार नौ सौ बानवे स्क्वायर मील्स का, और इसमें बताया जा रहा है contain almost three fourth of the total number of ken, मतलब प्रीफेक्चर ऑफ जापान। प्रीफेक्चर शब्द आया जिसका मतलब होता है जनपद, ठीक है। In certain countries a district under authority of a prefect या फिर गवर्नर, जनपद इसको कहा जाता है। दो चीज़ हमें और ध्यान रखना है कि देखो, ये जो इसका पैसिफिक कोस्ट है ना, कंट्री का मेन इकोनॉमिक सेंटर माना जाता है। ये लिंक है with metropolitan areas of Tokyo, Yokohama और Osaka, Kobe. Honshu contain Japan highest mountain. Honshu में ही जापान का सबसे ऊंचा माउंटेन स्थित है Mount Fuji, and its largest lake, Lake Biwa. Mount Fuji भी हमको देखने को मिलेगा और ला-, लेक बीवा भी यहीं पर स्थित है।
इसके बाद हम चलते हैं पॉक्सो एक्ट की तरफ, ठीक है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के ऑर्डर को पलट दिया है। हाई कोर्ट ने इस बेस पर भी छोड़ दिया था उस आरोपी को, क्योंकि उस आरोपी ने चाइल्ड को स्किन टू स्किन कांटेक्ट नहीं किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ये जो डेफिनेशन है ना वो सही नहीं है। डेफिनेशन क्या है, उलझाने वाली है कि आखिर कौन से काम को हम सेक्सुअल असाल्ट मानेंगे, कौन से काम को नहीं मानेंगे, ठीक है। तो इसमें बताया जा रहा है कि स्किन टू स्किन टच होना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मेन ये है कि उसका इंटेंट क्या था। मेन इंटेंट था यदि उसको सेक्सुअल असाल्ट करने का, उसको बलात्कार करने का, छेड़छाड़ करने का यदि उसका इंटेंट था तो फिर स्किन टू स्किन कांटेक्ट हो या ना हो वो आरोपी बच नहीं सकता है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। तो बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्या काम कर दिया था, एक आरोपी व्यक्ति को छोड़ दिया था। कहा गया था कि उसने जो है कपड़े से उसने केवल टटोला भर था, इसलिए इसी के आधार पर उसको छोड़ दिया गया था। तो सबसे पहले हम देख लेंगे अब इसके बारे में बेसिक जानकारी कि पॉक्सो एक्ट के बारे में कुछ कुछ बातें। पॉक्सो यौन अपराधों से बच्चों को प्रोटेक्शन देता है। इसका फुल फॉर्म होता है protection of children from sexual offence act, ठीक है, पॉक्सो। इसमें बताया जा रहा है मानसिक आयु के आधार पर इस अधिनियम का वयस्क पीड़ितों तक विस्तार करने के लिए उनकी मानसिक क्षमता के निर्धारण की आवश्यकता होगी। पॉक्सो एक्ट 2012 की बात करें तो जो चिल्ड्रन हैं उनकी हित और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए बच्चों को यौन अपराध, यौन उत्पीड़न करना, पोर्नोग्राफी बनाना, इस सारी चीज़ों से उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। दूसरी बात यह है, ये अधिनियम बच्चे को 18 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति के रूप में परिभाषित करता है। मतलब बच्चे कौन हैं? ऐसे बच्चे जिनकी एज 18 साल से कम है, वो सब जो है 18 साल के बच्चे की उसमें परिभाषा में शामिल है। अब इसमें जो है संशोधन होने की बात की जाती है। पॉक्सो अधिनियम की 2012 की धारा 4, 5, 6, 9, 14, 15 और 42 में संशोधन बाल यौन अपराध के पहलुओं से उचित तरीके से निपटने के लिए किया गया है। तो इसमें और भी कई सारे नए नए प्रावधान जोड़ दिए गए हैं, जैसे कि धारा जो 4 और 5 और 6 है, यहाँ पर बताया गया है कि बच्चों के साथ जो आक्रामक यौन अपराध होता है ना, इस मामले में डेथ तक की सज़ा का प्रावधान किया गया है।
अब कभी-कभी जैसे कोई प्राकृतिक संकट आ गया, आपदा आ गया, ऐसे टाइम में बच्चों को यौन अपराध से संरक्षण और आक्रामक यौन अपराध के उद्देश्य से बच्चों को जल्द यौन पक्वित सेक्सुअल मैच्योरिटी लाने के लिए बच्चों को किसी भी तरह के जो हार्मोन या कोई रासायनिक पदार्थ देते हैं ना, तो इस मामले में जो धारा 9 है संशोधन करने का भी प्रस्ताव किया गया है। कुछ कुछ प्रावधान हैं जिन पर कंट्रोवर्सी रही है पॉक्सो एक्ट में, जैसे कि पहले एक एक्ट चलता था 1860 वाला, उसके अनुसार जो सेक्स की सहमति है, सेक्स की जो एज है वो पहले 16 साल थी कि आप 16 साल तक की एज है तो सहमति से आप कर सकते हैं, लेकिन अब इसको जो है बढ़ा कर के 18 साल कर दिया गया। इस एक्ट के अनुसार अगर कोई भी व्यक्ति किसी बच्चे को मतलब 18 साल से कम उम्र के बच्चा या बच्चे के साथ उसकी सहमति या बिना सहमति के कोई यौन कृत्य करेगा तो वो पॉक्सो एक्ट के दायरा में आने वाला है। ये इसका काफ़ी ज़्यादा विरोध हो रहा था। इसमें बताया जा रहा है यदि पति पत्नी में से कोई भी 18 साल से कम उम्र का है और वे आपस में भी यौन कृत्य कर रहे हैं तो भी ये अपराध की श्रेणी में आ जाएगा और उस पर केस दर्ज हो जाएगा। ये ऐसे ऐसे नियम इसमें हैं जो कि कुछ विरोध पैदा करते हैं। इसके बाद में सबसे लास्ट में आ जाता है कि यदि किसी के साथ में इस प्रकार का काम हुआ है, ठीक है, सेक्सुअल असाल्ट यदि किसी बच्चे का हुआ है तो उसको संरक्षण कौन प्रोवाइड करेगा? पुलिस की जिम्मेदारी है उसको प्रोटेक्ट करने की। तो इसमें उसको बच्चे की देखभाल करना पड़ेगा। इसके अलावा पुलिस को ये भी करना है कि 24 घंटे के अंदर में सी डब्ल्यू सी बाल कल्याण समिति को उस बच्चे की जानकारी देना है, ताकि ये जो कमेटी है वो बच्चे को प्रोटेक्ट कर सके और संरक्षण के लिए ज़रूरी कदम उठाएगी। ये भी प्रावधान किया गया है कि केस की सुनवाई अदालत बंद कमरे में दोस्ताना माहौल में करेगी, बच्चे की पहचान को गुप्त रखा जाएगा। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं ग्रीन एनर्जी से रिलेटेड, मतलब कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। बताया जा रहा है इंडिया को ज़रूरत है 10 ट्रिलियन डॉलर की, तब जाकर के इंडिया नेट जीरो को अचीव कर सकता है। It is to scale up green energy sources. दूसरा तरीका ये है कि आप अपना जो ग्रीन एनर्जी का सोर्स है उसको बढ़ाइए। To meet its goal of net zero या फिर being able to effectively eliminate carbon dioxide emission by 2070, India को ज़रूरत पड़ेगी 10 ट्रिलियन मतलब 700 लाख करोड़ रुपया की। According to an analysis by the climate and energy research firm है सी डबल ई डब्ल्यू, Centre for energy finance C double E W C E F, इसका कहना है, इसने ऐसा एस्टिमेट लगाया है कि भारत को आखिर कितना पैसा की ज़रूरत पड़ेगी। ये एक प्रकार से थिंक टैंक माना जाता है। Most of this money around साढ़े आठ trillion dollar would be needed to scale up generation from renewable energy and bringing together the necessary integration, distribution and transmission infrastructure. कहाँ कहाँ पैसा लगने वाला है? पैसा लगने वाला है रिन्यूएबल एनर्जी को जनरेट करने के लिए। इसके अलावा bringing together the necessary integration, जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं उनको आपस में इंटीग्रेट करना है। इसके अलावा हमें बिजली का डिस्ट्रीब्यूशन भी करना पड़ेगा, उसका ट्रांसमिशन भी करना, ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाना पड़ेगा। अब जो पैसा बचा है डेढ़ ट्रिलियन डॉलर का, would have to be invested in the industrial sector. क्यों हम इंडस्ट्री में लगाएंगे इतना पैसा? Setting up green hydrogen production capacity to advance the sector's decarbonisation. तो ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन हो सके इसके लिए भी हमको इतना पैसा इंडस्ट्री में फंसाना पड़ेगा। Green hydrogen is made from renewable energy. Green green hydrogen कैसे बनेगी? रिन्यूएबल एनर्जी से बनेगी, जैसे कि सन की लाइट हो गई, वाइंड हो गई। And can be used for many things from heating to powering batteries as well as fuelling vehicles. अब इसका हम यूज़ कहाँ करेंगे? Heating, heating to powering batteries, इसके अलावा फ्यूलिंग व्हीकल्स। इसके अलावा स्टडी का एस्टिमेशन है कि India would fall short by साढ़े तीन trillion dollar to achieve its net zero target and hence investment support of डेढ़ trillion dollar would be required from developed economies to bridge the gap. अब इसके पास, इंडिया के पास पैसे की कमी जाएगी, कमी जाएगी तो उस कमी को भरने के लिए सपोर्ट चाहिए इसको, कितना? डेढ़ ट्रिलियन डॉलर का। बताया जा रहा है काउंट्री कंट्री के गोल के बारे में, रीचिंग नेट जीरो बाई 2050 is earth best chance. सबसे बढ़िया जो टाइम कौन सा है? 2050 का, साइंटिस्ट का कहना। To keep the globe's average temperature from exceeding डेढ़ degree Celsius by the end of century. तो अभी ये जो सौ साल चल रहा है, शताब्दी चल रही है, इसके एंड तक यदि हमको डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड तक मेंटेन करके रखना है टेम्परेचर, तो ये जो है 2050 का टाइम पीरियड वो सबसे बढ़िया है। Last month C double E W in other study उसने कंप्यूटर गणना करी थी, जैसे कि इंडिया का जो total installed solar power capacity है ना, वो नीड टू इंक्रीज 5630 गीगावाट बाई 2070। तो 2070 तक हमें अपनी जो सोलर पावर की कैपेसिटी है उसको भी बढ़ाने की ज़रूरत पड़ेगी, 5630 gigawatt. The usage of coal specially for power generation would need to peak by 2040 and drop by 99% between 2040 और 2060। अब दूसरी बात यह है कि कोयला भी जो है आपका पीक में होना चाहिए 2040 तक, जितना करना हो कर लो मैक्सिमम, उसके बाद आपको फिर गिरावट लाने की ज़रूरत पड़ेगी उसके यूज़ में, तब जाके ये टारगेट हम हासिल कर पाएंगे। Further crude oil consumption across sector would need to peak by 2050 and fall substantially by 90% between 2050 से लेकर के 2070। इसी प्रकार से क्रूड ऑयल का भी बताया जा रहा है, इसका जो पीक है वो 2050 तक होना चाहिए और 2050 के बाद इसमें 90% की गिरावट आना चाहिए, तब जाके आप जो है नेट जीरो को अचीव कर सकते हो। Green hydrogen could contribute 19% of the total energy need of the industrial sector. Green hydrogen जो है कितना योगदान दे सकती है, 19% योगदान दे सकती है इंडस्ट्रियल सेक्टर की जो ज़रूरत है उनको पूरा करने के लिए। इसके बाद वाली जो न्यूज़ है वो फॉरेन वाले पेज से है। न्यूज़ आई है कि रसिया ने टेस्टिंग की है हाइपरसोनिक मिसाइल की। तो हाइपरसोनिक स्पीड और टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ फैक्ट यहाँ पर दिए गए हैं। हाइपरसोनिक स्पीड का मतलब है कि 5 टाइम या फिर 5 से भी ज़्यादा गुना मैक या फिर स्पीड ऑफ साउंड, ध्वनि जितनी गति से चलती है उसकी 5 गुना से भी ज़्यादा स्पीड रहती है, हाइपरसोनिक स्पीड कहलाती है। मैक नंबर क्या होता है, ये बताता है an aircraft speed compared with the speed of sound in air. किसी भी एयरक्राफ्ट की स्पीड ध्वनि की तुलना में, ठीक है, जैसे कि हवा की स्पीड यदि 500 है तो उस एयरक्राफ्ट की स्पीड कितनी रहेगी। With Mach 1 equating to the speed of sound 343 metre per second. एक मैक यदि आप कह रहे हैं तो 343 मीटर पर सेकेंड उसमें साउंड की गति रहेगी।
अब इसमें टाइप टू के बारे में बताया जा रहा है, हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल के बारे में। These are the ones that use rocket या फिर jet propellant through their flight and are regarded as being just faster various first version of existing cruise missile. Cruise missile से ये थोड़ी कैसी होती हैं, तेज रहती हैं। ये किसका यूज़ करती हैं, रॉकेट का यूज़ करती हैं। हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल, ये जो मिसाइल होती हैं first go up into the atmosphere on a conventional rocket before being launched to are their target. जहां हमें छोड़ना है उससे पहले ये क्या काम करती हैं, सबसे पहले एटमॉस्फेयर में जाने से पहले these missile first go up into the atmosphere on a conventional rocket. Rocket के माध्यम से इसको छोड़ा जाता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। यहाँ पर अंतर बताया जाता है बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल में अंतर आखिर होता क्या है। तो जो बैलिस्टिक मिसाइल होती है ना, वो प्रक्षेप वाली गति में चलती है, ट्रेवल इन प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। And trajectory depends on a gravity, air resistance and Coriolis forces. मतलब कि यदि आपने इसको छोड़ा तो ऐसी सीधी नहीं जाएगी, इस प्रकार से जो प्रक्षेप गति रहती, जैसे आप पत्थर को फेंकते हैं ना तो वो प्रक्षेप गति में डाउन होता है, यहाँ से यदि आप फेंकोगे तो ठीक इसी प्रकार से ये बैलिस्टिक मिसाइल गति करती है। जो क्रूज मिसाइल रहती है वो comparatively follows an straight trajectory of motion, इसकी गति थोड़ा हमें सीधी देखने को मिलती है। और रेंज की यदि हम बात करें ना तो लॉन्ग रेंज मिसाइल होती है 300 किलोमीटर से 12000 किलोमीटर के बीच में। इसकी जो रेंज होती है वो शॉर्ट रेंज वाली रहती है, कहाँ तक, 1000 किलोमीटर तक इसकी रेंज रहती है। ये कैसे काम करता है, तो ये leave the earth atmosphere and re enter it. Atmosphere को पहले क्या करेगा, छोड़ देगा और फिर से उसमें प्रवेश करेगी। इसके बारे में क्रूज मिसाइल के बारे में बात बताई जा रही है, the flight path is within the earth atmosphere, इसका जो रास्ता है वो एटमॉस्फेयर में ही रहेगा। एग्जाम्पल बताए जाते हैं जैसे कि Prithvi first, Prithvi second, Agni first, Agni second और धनुष मिसाइल। और इधर है ब्रह्मोस मिसाइल, क्रूज मिसाइल का एग्जाम्पल है। अलग-अलग टाइप की मिसाइल यहाँ पर बताई गई हैं, उनका मैक का नंबर कितना होता है और वेलोसिटी कितनी रहती है। Subsonic, transonic, supersonic, hypersonic, high hypersonic, ठीक है। तो हम जिसकी बात कर रहे थे वो थी सुपरसोनिक की।
सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक, हाई हाइपरसोनिक, ठीक है। ये इसकी वेलोसिटी बताई गई है यहाँ पर सुपरसोनिक की 412 से 1715 मीटर प्रति सेकंड, हाइपरसोनिक की 1715 से 3430 मीटर प्रति सेकंड, और इससे भी ज़्यादा रहती 3430 से 8507 मीटर प्रति सेकंड। अब हम चलते न्यूज़ की तरफ और देख लेते हैं। बताया जा रहा है कि रसिया ने टेस्टिंग किया है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल को। Russia said on Thursday it had carry out another successful test of its Zircon hypersonic cruise missile. इस क्रूज मिसाइल का नाम हमको याद रखना है, ये किस देश की मिसाइल है, ये है रसिया की। One of the latest addition to the country's arsenal of weapon called Invincible by President Vladimir Putin. इन्होंने अपने जो वीपन है उनका नाम क्या रखा है, इनविंसिबल, मतलब अजेय। इसके अलावा रूस का कहना है, रूस में यदि हम रिसेंट ईयर में देखें, touted the development of weapons, ठीक है, टाउटेड मतलब होता है टाल देना, that it hopes will give it the edge in any arm race with the US. कुल मिलाकर के यदि देखा जाए ना तो ग्राहक बनाने का काम ही रसिया ने किया है, ठीक है। जैसे इंडिया को एस फोर हंड्रेड दे रहा है, अब ये इसकी टेस्टिंग कर लिया है तो इसकी भी उसकी बिक्री चालू हो जाएगी। कुल मिलाकर के यूएस से प्रतिद्वंदिता इसकी कंपटीशन चलने वाला। बताया जा रहा hypersonic missile can travel more than five time the speed of sound and manoeuvre in mid flight, making them much harder to track and intercept than traditional projectile. आसानी से ये पकड़ में आती नहीं है, ध्वनि की गति से पाँच गुना ये तेज चलती हैं। द मिलिट्री का कहना है कि on Thursday it had fired the Zircon missile from a warship and hit it test target in Russia's Arctic water. इन्होंने वारशिप से इसको को फायरिंग किया था और आर्कटिक के जो पानी है वहाँ पर उसने टारगेट बनाया था। The shot was conducted on sea sea target in the waters of the White Sea, ऐसा डिफेंस मिनिस्ट्री का कहना है।